हलो अब्रिवन व्लेकम कु डजिस ईसी गेटव फर्सेंट में मिमन डीका के मैं हमने क्यक्या कि था एक्छीॉमेरिकल लिया था। मैं एक और शीकली रोब्द घ्लीन कर जाएं सइकि इसचेंड़ आपको और पो जये हैं कि हमारे कैसे होगा इस पार्ट में हम compliment of DFA भी करेंगे बहुत चोड़ा सा पार्ट है इसलिए मैं इसी पार्ट में उसको include कर दूँगी compliment क्या होता है DFA का ठीए तो अभी हम यह वाला question लेते हैं इस question में हम क्या minimize इसको कैसे करेंगे फर्सट पार्ट में हमने numerical explain किया था एक DFA को minimize किया था तो इस पार्ट में भी हम एक और example ले लेते हैं ताकि आपको much clear हो जाए कि minimization कैसे करना है इसमें हम क्या करेंगे सबसे first step हम क्या करेंगे non-reachable states को remove करेंगे non-reachable state यहाँ पर हमारे पास कौण सी है वह state जिस पर को incoming arrow नहीं होगी यहां हम जिस पर initial state नहीं पहुंच बारे तो यहाँ कौन सी है g वह state हमारी state है क्योंकि g पर को incoming arrow नहीं है क्यों energy- hack x Oriمن नहीं पहुंच सकते तो यहांसे हम्में क्या पता चल रहा फॉर्स स्टेप पे तो कि हमने फॉर्स स्टेप पे Eliminate किया है स्टेट जी वाई विकोज इडिस नॉन रिचेबल सो आगे हम क्या करेंगे फर्दर और कोई स्टेट है जिस पर हम नहीं पहुंच रहे हैं सारे स्टेट से यह जिन पर हम इनिशिल स्टेट से पहुंच रहे हैं तो अब हमारे पास next step क्या होता है table construction का table construct करते हैं इसमें उस video में क्या था उस numerical में जो हमने dfa लिया था उसमें एक ही final state थी और तो हमने final state पर process नहीं किया था इसलिए मैंने ये part बनाया है जिसमें हमरे पस multiple final state multiple non final state है और हम दोनों पर process करेंगे हमारी जो state equivalence algorithm और minimization है वो हम दोनों sets पर कर सकें तो सबसे पहले तो table construct कर लेते हैं table construction में आपको first part में बहुत ही अच्छे से explain कर चुकेंगे table construction कैसे होता है तो यहां मैं directly आपको table construct कर दूँगी थोड़ो थोड़ो बताऊंगे आपको तक यहां भी clear हो जाए पर अगर आपको यहां इतने easily नहीं पता चले तो first part में आप table construction देख सकते हैं हमारा पस input क्या है यहां पर हमारा जो diagram है उसमें input क्या है जिरो एंड वन इंपुट है तो यहां input क्या होंगे जिरो एंड वन ओके स्टेट्स लेते हैं यहां हमारे स्टेट्स क्यू नोट क्यू ना होके हमने a b c d ले ली क्यूंकि एक्जाम में हो सकता है इस तरह से भी लिखा है तो आप लों confused नोग यहां मेशा क्यू नोट क्यू नोट क्यू ले रहें तो initial state आपके यहां पर a है तो a को हम आज़े नाहरो लगा क्लिक देंगे then b c d e and f जिसमें c d and e यह आपके क्या है final states है यह हमारी हम टेबल कंस्ट्रुक्टर होते हैं q not पे sorry a पे 0 देने पे हम कहां पहुंच रहे हैं b पे a पे 1 देने पे c पे b पे 0 देने पे हम a पे and b पे 1 देने पे d पहुंच रहे हैं d की transition same c पे e and then 1 देने पे f d पे 0 देने पे e 1 देने पे f e पे 0 देने पे e की 0 की sorry it's a self 0 देने पे e and 1 देने पे f and f की दोनो 0 and 1 दोनों के लिए क्या है हमर पास self हो पे तो f पे कहां पहुंच रहे हैं हम दोनो f f पे तो यह हमारी table construct होगी अब हमारा next step क्या था कि हम क्या करेंगे final non final के set बनाएंगे तो मैं एक non final short में लिख देती हूं non final का set बना लेती हूं एक तो non final के set में क्या है a b and f a b f यह हो गया और final के set में हमारे बस क्या है c d and e यह हमारे final के set बनाएं ठीक है अब हम इन दोनों पर process करेंगे हमारे जो भी processing चलेगी की minimization की वो दोनों set पे चलेगी तो देखते हैं दोनों set में क्या है first set पे हम देखेंगे a b और f पे comparison apply करेंगे state equivalence का कि क्या state equal है या नहीं है तो a का first b से compare करते हैं a पे zero देने पे b पे पहुंच रहे है b पे zero देने पे a पे पहुंच रहे है it means दोनों क्या है non final states है दोनों same set में है non final state है तो एक बढ़ zero के लिए ठीक है दोनों non final पहुंच रहे है पट A और B पे जब मैं 1 input देती हूं तो A से मैं कहां पहुच रहूं C पे और B से कहां पहुच रहूं D पे Now you can see C and D दोनों क्या है final है It means मैं A input देने पे 0 input देने पे दोनों में कहा non final पहुची और 1 देने पे दोनों में final पहुच रहूं और यह चीजह है valid है मैंने आपको को разработ्या में मताया था आएदर हम वे दोनों नॉन foray पहुचे या एक दिने पे दोनो final पहुचे यह possibility हो सकती है कि एुधा इन पट पे दनों non final पर ad by जा रहे हैं तो यह भी हमना इसा नहीं है कि यह दोनों सेंग से जा रहे हैं आप देखो अगर से के टम में ले तो दोनों S C और D एक ही set किससे final set से belong कर रहे हैं B और A एक ही set A B जो है हमारा वो non-final set से belong कर रहे हैं It means A B और C D एक बार को यह merge हो सकता है ठीक है next अगर हम देखें F के साथ compare करें A को F के साथ compare करें तो आप देख सकते हो A जब F के साथ compare होगा तो B and F दोनों क्या हैं non-final है C and F now C for input 1 it's 1 for input 1 एक हम C, C क्या है हमारा final और F क्या है हमारा non-final F non-final है और C हमारा final है तो हमें क्या pair मिला final non-final का pair मिला इससे यह sure हो चुका है कि जो हमारा F है वो क्या होगा separate होगा इस set से तो हमें जो next step पे हमारे step पे जो हमें non-final का set मिला यहां मैं दोनों set एक साथ लेके चल रही हूँ वो क्या मिले A, B and then F यह set मिला अगर वही मैं final के set की बात करूँ यह हमारा मैं other pen use कर लेकी हूँ ताकि confusion ना हो अगर मैं यहां पे final के set की बात करूँ तो अब हम क्या करते हैं final set पे process करते हैं C,D,E यह हैं C पे 0 देने पे E पे D पे 0 देने पे E पे C पे 1 देने पे F पे D पे 1 देने पे F पे जा रहे हैं F दोनों क्या है non final यह क्या है final अब आपने अगर part 1 देखा हो तो ऐसे तो आपको बहुत easily यहीं पता चल गया होगा कि इन में से कौन-कौन सी मर्ज होगी मैंने first part में आपको बताया था जिनकी entries same होती हैं उनके chances 100% होते हैं maximum chances होते हैं कि वो मर्ज होगी ही होगी Now you can see यह तीनों जो आपकी states हैं इन तीनों states की क्या है entry same है it means what C,D,E मर्ज होगे ही होगे नहीं भी अगर आपको clear होता है तो मैंने अभी step by step हम चली रहे हैं C को D से हम compare कर चुके हैं दोनों final और दोनों non final पे जा रहे हैं C,D,E वो as it is रहेगा क्यों क्योंकि तीनों के जो हमारे further inputs पे जो transitions हैं वो common transition है वो same set से जा रहे हैं आप भले ही यहां देख लो हमारा F अलग हो चुका है लेकिन वो F एक ही set है मतलब one देने पे हम एक ही set पे जा रहे हैं इस set पे non final का जो हमारा second set बना है हम इस पे जा रहे है क्यों क्योंकि E final set पे है मतलब हम एक input देने पे एक ही set पे आ रहे हैं first step पे तो ऐसे आपको final non final के pair करने है साथ में आप set वाला भी लेक के चलोगे तो आप set से भी compare कर सकते हो ठीक है यह होगा हमारे step one now let's see हमारा क्या बचाया अभी यह तो हम sure हो चुके हैं कि C,D,E मर्स होंगे A,B के लिए और चेक करेंगे हम next step पे जब तक हमें same previous step वाला ही as it is set नहीं मिल जाता हम तब तक proceed करेंगे तो next step पे non final का जो मेरा set बनीगा A और B को compare करूंगी 0 देने पे किस से B,A एक ही set से बिलोंग कर रहे है ठीक है one देने पे C और D और C और D भी किस में है एक ही set में है means what A और B एक ही set में रहेंगे अलग नहीं होंगे यह हमारा F और final का set C,D,E तो यहां से हमारा यह finish हो गया क्योंकि हमें as it is वही step का मिला है output तो हमें क्या बता चला A,B मर्ज होंगे C,D,E मर्ज होंगे सिर्फ F अलग हो तो इसका हम diagram construct करते हैं कि हमारा minimum DFA का जो diagram बनेगा हो कैसा बनेगा A,B मर्ज होंगे F अलग रहेगा और C,D,E क्या है हमारे final है तो इनको आप हमेशा double circle में ही लिखोगे C,D,E ओके यह हमारा A क्या था initial था that's why A,B क्या होगा initial बनेगा A initial है तो A वाला state क्या होगा initial बनेगा C,D,E final थे तो C,D,E final होगे यहां आपको clear होगे है हमने final को final के साथ ही compare किया ऐसा नहीं था कि मैं A,B को C,D के साथ भी compare कर दी थी मैंने A,B,F को आपस में compare किया C,D,E को compare किया क्यों क्यों क्योंकि A,B,F क्या थे non-final थे और C,D,E क्या थे finals थे हमें non-final को non-final के साथ compare कर आप transitions बनाते हैं टेबल के according आप easily transition ना सकते हो A, B पे 0 देने अब दोनों एक साथ हैं तो हम दोनों को एक साथ ही लेके चलेंगे A, B पे 0 देने पे कहां जा रहे हूं B, A या A, B इह की बात है बीट मिन 0 पे मुझे क्या मिलेगा self loop A, B पे 1 देने पे कहां जा रहे हूं C and D तो C और D हमें यहां मिले तो 1 देने पे C and D पे जा रहे हैं next अब हमारे पास है F, F के लिए हमारे पास क्या है self loop है 0 and 1 दोनों के लिए आप दूसरा loop बनाना चाहो तो लगा लो other is 0,1 और मैंने आपको DFA construction में जो representation था वहां 0,1 की importance में आई कि कॉमा क्यूं है important ताकि हमें separation हो 0,1 इट मीन 0 followed by 1 हो जाएगा अगर हम कॉमा ना लगाए 0,1 इट मीन वर आइदर 0 और 1 next CDE, CDE पे 0 देने पे कहां आ रहे हूं मैं E पे E का है यही है इट मीन 0 के लिए क्या होगा हमारा cell flow next CDE पे 1 देने पे कहां जा रहे हूं मैं F पे तो CDE पे 1 देने पे मैं कहां आ रहे हूं F पे यह है हमारा minimal DFA for the given DFA now you can see हमारे पास अगर मैं इस non-reachable को भी हटा दूए एक बार वैसे तो आपको क्यूशन पूरा था तो टोटल हमारी कितनी थी 7 स्टेट्स थी बटकर मैं non-reachable को भी टाओं तब भी हमारी कितनी है 6 स्टेट्स हैं but after minimization we have only 3 स्टेट्स तो आप देख सकते हूं कितना minimization पॉसिबल है तो कितनी इसकी वह मतलब performance increase होगी तो यह होता है minimal DFA construct करना ठीक है next topic हम करता है compliment of DFA बहुत छोटा है तो उसको इसी वीडियो में include कर लेते है compliment of DFA कब होता है basically आपको गेट में इस तरह से directly नहीं पूछेंगे classes अगर आप college के according कर रहे हो तो वहाँ आप से हो जगा compliment of DFA theoretical पूछ के फिर आपका example दो लेकिन वहाँ आपसे compliment of DFA might possible पूछ लें अगर वो easy question मना चाते हैं तो आपको DFA देते हैं बोलें कि draw the compliment DFA which one is the compliment of that particular DFA लेकिन maximumly केट में इस तरह से सीधे question नहीं आते हैं वो आपसे क्या करते हैं जो अभी तक हमने DFA construct किये थे हमारे previous video में उसमें हमने क्या क्या था particular string particular finite automata accepting the AB as a sub string और 001 जो हमने draw किया था अगर हम उसी की बात करें accepting 001 as a sub string था अब वो क्या कर सकता है वो accepting की जिगे not accepting कर सकता है तो सिर्फ यहां से ही आप clear हो जाएगा कि आपको क्या करना है accepting बनाना है और उसको compliment करना जादा better है जब आपको इस तरह question मिले not accepting that particular string or that particular symbol तो अब जब not के लिए बनाओगे न तो वो बहुत complicated हो सकता है क्योंकि not के case में आपको क्या है multiple options अब multiple choice लिए वो लगाने पड़ेंगी कि ये भी हो सकता है वो भी हो सकता है क्योंकि not के लिए आपके बस एक condition है लेकिन accept करने की तो बहुत सारी conditions हो सकती है तो better यह है कि आप acceptim बनाओ accept करने वाला बनाओ और उसको just उसका compliment कर दो ठीक है just reverse में वो accept करें जो language accept कर रहा है उसके अलावा हो compliment का basically मतलब क्या होता है जो language वो अभी accept कर रहा है जब हम उसको compliment कर देंगे तो उस language को छोड़के बाखी सारी language accept करना शुरू कर देगा वो चीज़ होती है compliment अभी वो मैं उताती हूं हम formally कैसे उसको define करेंगे कैसे करते हैं compliment by interchanging final state as non-final and non-final as a final state we can compliment DFA अगर हम non-final को final बना दे और finals को non-final बना दे तो वो हमारा क्या हो जाता है DFA का compliment हो जाता है लेकिन जब हम compliment करते हैं तो compliment के बाद पहले जो DFA accept कर रहा था उसको छोड़के वो बाकि सारी की सारी languages accept करता है तो basically next step वही लिखे है मैंने if language accepted by DFA is L अगर जो language वो accept कर रहा है DFA अभी उसको मैंने L name दे दिया वो L language accept कर रहा है तो compliment के बाद हो क्या करेगा sigma star minus L और sigma star मैं आपको अल्रेडी बता चुक्यूं sigma star क्या है complete language जैसे हम compliment करते हैं set का तो वो क्या होता है universal minus given set कर देते हैं तो वो क्या होता है उस set का compliment होता है similarly sigma star क्या है complete language मतलब सारी possible languages उस particular input symbols के लिए वो सारी languages accept करेगा except that particular L sigma star minus L मतलब complete language में से उस particular language जो वो accept कर रहा है उसको छोड़ दो बागी सारी language जो accept करेगा वो होता है compliment अम हमें question ले लेते हैं मैंने जैसे बताए कि हमारे पास gate में कैसे आता है gate में इस तरह से नहीं होगा कि वो आपको compliment हो ले वो इसी तरह से खुआ के बुचेगा तो मैंने भी से वही एक question लिया है construct the minimal DFA that accept all the strings of zeros and ones it means हमारे जो input symbol है वो क्या हुआ है 0 और 1 होगा okay where each string not having 0 1 as sub string अगर यह directly DFA बोलता तो having 0 1 as a sub string होता बट इसने क्या बोला है not having 0 1 as a sub string यह चीज़ ध्यान से पढ़ना आप question तब यह उनुला gate के questions बहुत carefully पढ़ना वहाँ एक छोटा सा word पूरे question को change कर देता है अगर यही not नहीं होता तो having 0 1 as sub string अगर किसीने why mistakenly जल्दी जल्दी में यह इतना देख लिए having 0 1 as a sub string बनाना है वो 0 1 as a sub string का बना के और उसके according answer match करके आगए definitely वहाँ आपको confuse करने के लिए वो having 0 1 as a sub string का डागरम जरूर देंगे तो आपको क्या करना है यहां question carefully read करने है gate के हमेशा तो अब हमें क्या करना है not having 0 1 as a sub string मैंने क्या बोला not का बनाने की विजए सबसे बैस तरीका होता है having a sub string का बना देते हैं और उसका compliment कर देते हैं तो हम क्या करेंगे first step पे हमारा जो है step 1 उस पे में क्या करूंगी first draw a dfa having 0 1 as sub string मैं पहले क्या करूंगी वो dfa ड्रॉ करूंगी जो 0 1 as a sub string accept कर रहा है और sub string का मैं already dfa construction में आपको diagram बता चुकी हो अगर आपको वहां से देखना हूं तो आप वहां से clearly यह देख सकते हो 0 1 और 001 वहां ने जो बनाया था 001 as a sub string का बनाया था अब मैं यहां पर 01 as a sub string का भी बना देते हूं स्ट्रिंग मनाओ तो minimum length string का है 01 sub string का है it means 01 क्या है हमारा string भी हो सकता है क्यों क्योंकि complete string is also a sub string तो minimum length string क्या है 01 उसके लगा बाकी 001 भी हो सकती है 101 भी हो सकती है ऐसे करके 110101 something like that इस तरह ऐसे भी हो सकता है ओके तो हम क्या करेंगे इसके लिए diagram ड्रौ करते है तो सबस्वेल है initial state बनाया है मैंने q0 0 सबस्वेल है minimum length string के लिए हमने क्या बताया था dfa construction minimum length string के लिए हम ड्रौ करते है minimum length string हम 0 बने ज़े सब string को ही minimum length लेंगे 01 and then we are going to reach at the final state क्योंकि हम 01 के condition लगानी थी यह हो गया हमारा अब इस पर हम condition supply करेंगे obviously क्यों क्योंकि हमें dfa बनाना है तो dfa के according हमें क्या करना है बाकी की constraints भी लगाने है कि अगर 01 तो हमें पता है लेकिन हर state पे हर input के लिए transition होनी चाहिए अगर 1 से start हो जाए तो भी हमें को problem नहीं क्योंकि question में सिर्फ इतना है कि 01 as a substring है तो obviously 1 से start हो जाए को problem नहीं तो हम यहां आपको अगर यह अच्छे से clear करना है तो अब dfa construction का part first देख ले ना उसमें मैंने यह बहुत ही अच्छे से 001 as a substring का diagram बनाया हुए ठीक है कि यहां मैं इसको directly explain करते हूं 1 से start हो जाए तो भी को problem नहीं तो हम क्या करें self-look 0 के बाद any number of 0s आए doesn't matter क्यों क्योंकि 001 भी हमें 01 as a substring तो देही देगा तो any number of 0s आए यह हो गया after that 0 आए या 1 आए हमें कोई मतलब नहीं है क्योंकि 01 as a substring हमें चाहिए था वो हमें यहां से मिल लिया उसके any number of 0s आए any number of 1s आए doesn't matter अब हमने यह बना दिया having 01 as substring का अब हमें क्या करना है not having as हमें क्या draw करना था not having 01 as substring तो उसके लिए हम क्या करेंगे इसका compliment करेंगे और compliment के लिए मैंने आपको starting में ही बताया हमें क्या करना है यह रहा हमारा first interchange कर दो final state को non-final बना दो और non-final को क्या final बना दो सर्फ इतना सा करना है तो जब हम यह क्या है हमारी यह दोनों क्या है non-final है यह दोनों क्या मन जाएगी final और यह वाली हमारी क्या हो जाएगी non-final तो q naught हमारी क्या हो गई final state q1 भी हमारी final state और यह हमारी final है तो यह क्या हो जाएगी हमारी non final state यह 0 1 transitions वही रहेंगी as it is आपको सिर्फ states को change करना है transitions change नहीं करना है तो आप यहां से देख सकते हो 1 accept कर लेगा वो 0 accept कर लेगा any number of 0s लेकिन जैसे 1 मिलता है यानि जैसे उसको 0 of 1 का pair मिला वो कहां आजाएगा non final state पे non final पे अगर वो enter हो रहा है it means what कि वो और वहाँ accept नहीं होगी वहाँ acceptance नहीं होगी आप देख भी सकते हो तो यह हमारी एक तरीके से क्या मनगी है यह dead state बन चुकी है तो जैसे ही 01 ऐसे सब स्ट्रिंग आएगा वो क्या हो जाएगा और डेड़ स्टेट में एंटर हो जाएगा यह होता है complement of DFA आपको complement करना होता हो सेम ऐसे ही होता है एक होता है interchange करना होता है उसमें हमें arrows change करना होता है the transitions change करना होता है ठीक है तो inverse of the DFA बोलते है अगर आपको वो करना हो basically आपके exam में complement के एक-दो questions आते हैं इसलिए मैं आपको वो बता है अगर आपको inverse of DFA भी पढ़ना हो तो कोई problem नहीं आप comment में मुझे बता दीजेगा या फिर हम जब closer properties करेंगे तब तो हम inverse और वो सब पढ़ेंगी तो उस time तो obviously उसका example मिझेगा तो यह होता है एक हमारा minimization का हो गया और यह हो गया complement of DFA कुछ नहीं just non-final को final और finals को non-final बनाना होता है अगर आपको इसमें कोई भी doubt हो तो comment section में आप मुझे पूच सकते हैं कि इसमें particular अगर किसी एक step पे हमने यह क्यों किया किस लिए किया ऐसा ही क्यों किया कुछी भी तरह के doubt हो तो आप comment section में उसमें पूच सकते हो तो basically CSC gate CSC branches की subjects के लिए अभी हम theory of computation कर रहे है तो further हम इसको complete करके और भी subjects करेंगे आपको जिस भी subject के लिए जो भी need होगी तो आप मुझे comment में बता दें मैं उस subject की video भी करूँगी अभी तो हम जैसे theory of computation चल रहे है लेकिन अगर किसी को need है तो मैं उस पे भी आपके video अगर आपको requirement होगी तो मैं उस पे भी अपनी video एक upload कर दूँगी तो अगर कोई भी doubt है तो आप comment section में उससे पूछ लीजे बाकी thank you for watching this video and keep watching the CSC gatehouse please like and subscribe my channel if you really like that video अगर आपको सच में समझ आ रहा है मैं अगर ऐसे compulsory नहीं बोल रही बाट आपको अगर समझ आ रहा है then please like and subscribe my channel thank you so much